नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Cm Hemant ने की निःशुल्क आवासीय कोचिंग योजना की शुरुआत। गुरुवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने निःशुल्क आवासीय कोचिंग योजना की शुरुआत की है। इस योजना के तहत अति संवेदनशील जनजातीय समुदाय पीवीटीजी के युवक युवतियों को निःशुल्क प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कराई जाएगी। प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए Jharkhand के जनजातीय समुदाय के युवक युवतियों को निःशुल्क आवासीय कोचिंग सुविधा देने के कार्यक्रम का उद्घाटन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने किया। डॉक्टर रामदयाल मुंडा जनजातीय कल्याण शोध संस्था में इस कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया, जिसके तहत पहले चरण में एक सौ छप्पन छात्रों को जेएसएससी और दूसरी प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी कराई जाएगी। बता दें, दसवीं से लेकर स्नातक तक के छात्रों को इसमें शामिल किया जाएगा, जिनकी आयु इक्कीस से चालीस साल तक हो। जनजातीय समुदाय के युवक युवतियों के लिए निःशुल्क आवासीय कोचिंग सेवा पीवीटीजी के उद्घाटन अवसर पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि हम जो काम कर रहे हैं उसको लेकर कुछ लोगों को आश्चर्य हो रही है कि आखिर यह सरकार कर क्या रही है। गिरिडीह के डुमरी में केंद्र सरकार पर बरसे हेमंत सोरेन। इंडिया गठबंधन की ओर से झामुमो प्रत्याशी बेबी देवी के नामांकन पर्चा दाखिल करने के बाद एक सभा का आयोजन हुआ। केबी हाई स्कूल के मैदान में आयोजित चुनावी सभा को संबोधित करते हुए Cm Hemant सोरेन ने एनडीए पर जमकर हमला बोला। कहा कि डुमरी उपचुनाव में जो खिलाफ में खड़े हैं ये वे लोग देश को भूखा नंगा करने पर तुले हैं। ये वो लोग हैं जो आपके शरीर से कपड़ा उतार लेंगे। ये वो लोग हैं जो गरीब व किसानों के खिलाफ नए नए कानून संविधान बनाने का षड्यंत्र कर रहे हैं। इस देश में अब गरीब, किसान व मजदूर के लिए जगह नहीं रहेगी। सीएम ने कहा है कि 20 साल बीजेपी आजसू ने Jharkhand में राज किया, इन्होंने राज्य में डबल इंजन सरकार भी चलाई, ऐसी सरकार चलाई कि Jharkhand को देश का सबसे पिछड़ा राज्य बना दिया है। बैल को बचाने कुएं में उतरे पांच लोगों की मौत, सीएम ने जताया शोक। राजधानी Ranchi के सिल्ली अंतर्गत मोरी क्षेत्र स्थित पिस्का गांव में कुएं की मिट्टी धंसने से पांच लोगों की मौत हो गई है। वहीं दो लोग घायल हो गए। दोनों घायलों को तत्काल अस्पताल ले जाया गया। बताया गया है कि बैल को बचाने के दौरान सात लोग कुएं के नीचे गए। इसी बीच कुएं का मिट्टी धंस गए, जिससे सभी दब गए। इधर पांच लोगों की मौत पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने गहरा शोक व्यक्त किया है। सिल्ली के मोरी क्षेत्र स्थित पिस्का गांव में कुएं में पांच लोगों की मरने की दुखद खबर से मन व्यथित है। परमात्मा दिवंगत आत्माओं को शांति प्रदान कर शोकाकुल परिजनों को दुख की यह विकट घड़ी सहने की शक्ति दे। बता दें, मुख्यमंत्री ने कहा है कि पांच लोगों की मौत की दुख खबर से मन व्यथित है। परमात्मा दिवंगत आत्माओं को शांति प्रदान कर शोकाकुल परिजनों को दुख की इस विकट घड़ी सहन करने की शक्ति दे।
गृह मंत्रालय के आदेश पर Jharkhand जेसीसीटी का गठन। Jharkhand में साइबर अपराध से निपटने के लिए जेसीसीटी की joint cyber crime coordination team का गठन कर दिया गया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा इसके गठन के लिए आदेश दिया गया था। Joint cyber crime coordination team के गठन के बाद अब साइबर अपराध पर नकेल कसने में Jharkhand को मदद मिलेगी। बता दें, साइबर अपराध का खतरा दिनों दिन बढ़ता ही जा रहा है। ऐसे में साइबर क्राइम पर नकेल कसने के लिए Jharkhand में भी joint cyber crime coordination team का गठन कर दिया गया। इस टीम के द्वारा हाई प्रोफाइल साइबर क्राइम के मामलों की जांच की जाएगी। एआईसीसी की बैठक के बाद दिल्ली से Ranchi लौटे मंत्री आलमगीर। दिल्ली में आला कमान के साथ एआईसीसी की बैठक में शामिल होने के बाद Jharkhand के मंत्री आलमगीर आलम गुरुवार को Ranchi लौट गए। Ranchi पहुंचने के बाद उन्होंने पत्रकारों से बात करते हुए बैठक के बारे में जानकारी दी। उन्होंने बताया कि Jharkhand के 20 जिलों से नेताओं और कार्यकर्ताओं को आला कमान के द्वारा बुलाया जाएगा, सभी के साथ चर्चा की जाएगी और उसके बाद फिर आने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर सीट शेयरिंग पर निर्णय लिया जाएगा। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस इंडिया गठबंधन के अपने सहयोगी दलों के सम्मान का भी ख्याल रखेगी। उन्होंने बताया कि फिलहाल आला कमान की तरफ से दिशा निर्देश दिया गया है कि जहां पर भी कांग्रेस संगठन कमजोर है वहां उसे पहले मजबूत करे। डॉक्टरों की कमी की वजह से लोग समय पर नहीं करवा पा रहे अपना इलाज। सदर अस्पताल का नया बिल्डिंग बनने के बाद लोगों को यह आशा थी कि अब उनका इलाज और भी बेहतर ढंग से हो पाएगा, लेकिन जब वह इलाज के लिए पहुंच रहे हैं तो उन्हें काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। डॉक्टरों की कमी की वजह से लोगों को समय पर इलाज नहीं मिल पा रहा। अस्पताल में लोग घंटों लाइन लगाकर खड़े रहते हैं, पर वह सही वक्त पर डॉक्टरों के पास नहीं पहुंच पाते। विष्णु अग्रवाल की पत्नी अनुश्री से 26 को ईडी पूछताछ। Ranchi में जमीन घोटाले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच कर रही ईडी ने न्यूक्लियस मॉल के गिरफ्तार संचालक विष्णु अग्रवाल की पत्नी अनुश्री अग्रवाल को समन किया है। ईडी ने अनुश्री को आगामी 26 अगस्त को पूछताछ के लिए बुलाया। यह अनुश्री अग्रवाल को भेजा गया पहला समन है। ईडी उनसे चेशायर होम रोड की एक एकड़ जमीन की घोटाले अवैध तरीके से खरीद बिक्री मामले में पूछताछ करेगी। ईडी यह जानने की कोशिश करेगी कि उन्होंने उक्त जमीन के लिए रुपए का भुगतान कहां से किया, इसमें उन्हें किसने सहयोग किया। उस जमीन को फर्जी रैयत पुनीत गौरव ने ही विष्णु अग्रवाल व उनकी पत्नी अनुश्री अग्रवाल को दो सेल डीड के जमीन बिक्री की थी।
ईडी के अधिकारी से मोबाइल छीनने की कोशिश। Jharkhand उच्च न्यायालय के समीप ईडी के अधिकारी के मोबाइल छीनने की कोशिश हुई। हालांकि तुरंत मौके पर पहुंचे ईडी के अन्य अधिकारियों सुरक्षा बलों की मौजूदगी में आरोपियों को सफलता नहीं मिली। ईडी ने मौके पर मौजूद विजय हांसदा व विष्णु यादव को समन थमा दिया है और दोनों को पूछताछ के लिए बुलाया है। पूरा मामला साहेबगंज में एक हजार करोड़ के अवैध खनन से संबंधित है। विजय हांसदा ईडी का गवाह था, लेकिन ईडी को सूचना है कि वह गवाही से मुकर रहा है। ईडी को सूचना थी कि वह अवैध खनन के आरोपितों से मिल गया है। Cm Hemant ने महिला मुखिया मिसफिका के खिलाफ पीई दर्ज करने की अनुमति दी। Jharkhand के Cm Hemant सोरेन ने भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई की अनुमति दी है। अवैध संपत्ति अर्जित करने के मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने पाकुड़ की इलामी पंचायत की आरोपी मुखिया मिसफिका हसन के खिलाफ पीई दर्ज कर जांच करने की अनुमति के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। मामला यह 2018 का है। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की जांच में आरोपी की पुष्टि हुई है। इसके बाद पीई दर्ज करने की अनुशंसा की गई थी। इसी आलोक में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से पीई दर्ज करने के प्रस्ताव को मंजूरी के लिए आग्रह किया गया था। सीयूजे के पीजी कार्यक्रमों में एडमिशन। Jharkhand केंद्रीय विश्वविद्यालय में नामांकन के लिए एनटीए द्वारा आयोजित common university entrance test PG 2023 के माध्यम से शैक्षणिक सत्र 2023-24 के लिए विभिन्न स्नातकोत्तर कार्यक्रमों में प्रवेश को लेकर ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। सीयूजे में स्नातकोत्तर पाठ्यक्रमों में आठ सौ इक्यावन सीटों पर नामांकन के लिए ऑनलाइन आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि 18 अगस्त 2023 है। बता दें, ऑनलाइन आवेदन 5 अगस्त से लिया जा रहा है। आपको बता दें कि पहले नामांकन के लिए ऑनलाइन आवेदन जमा करने की आखिरी तारीख 12 अगस्त निर्धारित की गई थी। विद्यार्थियों को नामांकन के लिए और अवसर दिया गया है। अगर आप भी एडमिशन लेना चाहते हैं तो जल्द से जल्द आवेदन कर ले। राजस्थान कमाने गए गुमला के नौ मजदूरों का लाखों का बकाया, इलाज के अभाव में एक की मौत। राजस्थान में सड़क निर्माण करने के बाद भी गुमला के नौ मजदूरों को चार लाख दो हजार रुपये मजदूरी का भुगतान नहीं हुआ है। इनमें से एक मजदूर छोटू उरांव सड़क बनाने के दौरान बीमार हो गया। पत्नी प्रियंका पति के इलाज के लिए मजदूरी का पैसा मांगते रही, लेकिन कंपनी ने पैसा नहीं दिया, जिससे इलाज के अभाव में छोटू उरांव की मौत भी हो गई। ये सभी मजदूर गुमला जिला के घाघरा प्रखंड के हैं। महिला व पुरुष नौ मजदूरों का बकाया चार लाख रुपए मजदूरी नहीं मिलने से मजदूर परेशान हैं। मजदूरों के अनुसार सरदार व सरदारिन द्वारा मजदूरी का भुगतान नहीं किया जा रहा है।
गुमला के टांगीनाथ धाम से चोरी हुआ त्रिशूल का टुकड़ा छत्तीसगढ़ में मिला। गुमला जिले के डुमरी प्रखंड स्थित प्राचीन धार्मिक स्थल टांगीनाथ धाम से चोरी हुआ त्रिशूल का टुकड़ा छत्तीसगढ़ में एक पेड़ के नीचे गड़ा मिला। छत्तीसगढ़ के सन्ना क्षेत्र के पहाड़ी इलाके में त्रिशूल एक बेल के पेड़ के नीचे मिट्टी में गड़ा हुआ था। त्रिशूल का आधा हिस्सा जमीन के ऊपर था, इस कारण लोगों की नज़र त्रिशूल पर पड़ी। सरना क्षेत्र से मिला त्रिशूल टांगीनाथ धाम के प्राचीन त्रिशूल का एक अंग है। बता दें, वीरेंद्र प्रसाद ने बताया है कि पिछले साल बाबा टांगीनाथ धाम से चुराया गया त्रिशूल का टुकड़ा समिति के अथक प्रयास के बाद छत्तीसगढ़ के सरना क्षेत्र के पहाड़ पर पाया गया। त्रिशूल का टुकड़ा एक बेल पेड़ के नीचे मिट्टी में रखा गया है। स्टील के बर्तनों में मिड डे मील खाएंगे बच्चे। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने स्वास्थ्य मंत्रालय के अलर्ट पर अमल करते हुए पीएम पोषण मिड डे मील में एल्युमिनियम बर्तनों को वर्जित करने को कहा है। इस संबंध में सभी राज्य सरकारों को पत्र प्रेषित किया गया। Jharkhand का शिक्षा विभाग फिलहाल इस पर विचार कर रहा है। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय की ओर से एक अगस्त को जारी पत्र में बताया गया है कि एल्युमिनियम के बर्तन में खाना खाने तथा गर्म खाना रखने से बच्चों के स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ रहा है। इसी कारण इन बर्तनों की जगह अब स्टील के बर्तनों का उपयोग किया जाए। अब नए बर्तनों के लिए अलग से आवंटन भी देना होगा। इस निर्देश पर फिलहाल विचार मंथन चल रहा है। एल्युमिनियम के बर्तन को वर्जित होंगे, लेकिन कब से यहाँ अभी तय नहीं हुआ है। सुपरस्टार रजनीकांत ने राज्यपाल से की मुलाकात। सुपरस्टार रजनीकांत Jharkhand दौरे पर हैं। यह उनका बेहद ही निजी दौरा है। बुधवार शाम साढ़े छः बजे वह इंडिगो की फ्लाइट से दिल्ली से Ranchi पहुंचे और सीधे राजभवन चले गए। वहां उन्होंने राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन से मुलाकात की। इसकी भनक किसी को भी नहीं लगी। इस निजी मुलाकात के दौरान राज्यपाल ने एक्टर रजनीकांत को उपहार स्वरूप एक पुस्तक भी भेंट की है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक गुरुवार सुबह एक्टर रजनीकांत रजरप्पा स्थित मां छिन्नमस्तिका के मंदिर में गए और पूजा अर्चना की। दरअसल रजनीकांत खुद को प्रोटोकॉल सिस्टम से अलग रखते हैं। उनकी पहचान बेहद ही सरल इंसान के रूप में होती है। बाबूलाल मरांडी शुरू की संकल्प यात्रा। Jharkhand बीजेपी अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी की संकल्प यात्रा का आगाज हो गया है। पूर्व मुख्यमंत्री ने संताल परगना के साहेबगंज जिला स्थित बरहेट प्रखंड के भोगनाडीह में संताल हुल के नायक सिद्धू कान्हू की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर संकल्प यात्रा की शुरुआत की है। यहाँ सिद्धू कान्हू के वंशजों ने पारंपरिक रीति रिवाज से भोगनाडीह में बाबूलाल मरांडी का स्वागत भी किया। राजमहल विधानसभा सीट से बीजेपी विधायक अनंत ओझा भी बाबूलाल मरांडी के साथ मौजूद थे। गौरतलब है कि बाबूलाल मरांडी की संकल्प यात्रा 17 अगस्त से अगले 40 दिनों तक चलेगी। पहले चरण में बाबूलाल मरांडी संताल परगना की 18 विधानसभा सीटों को कवर करेंगी। वहीं पिछले चुनाव में संताल में बीजेपी को नुकसान पहुंचा था। धन्यवाद।